तो भैया जैसा कि आप लोगों को पता होगा, UPSC की तरफ से फॉर्म निकलते हैं कंबाइंड, जिसे शॉर्ट में सीडीएस भी कहते हैं। इसके फॉर्म अब निकल चुके हैं, जिसकी स्टार्टिंग डेट 22 दिसंबर 2021 है और लास्ट डेट 11 जनवरी 2021 है। आज की वीडियो में हम इसके फॉर्म फिलिंग की कंप्लीट प्रोसेस बताएंगे आपको कि अगर आपके पास केवल एक मोबाइल है, कोई भी लैपटॉप या डेस्कटॉप नहीं है, तो भी आसानी से आप सीडीएस का फॉर्म फिल कर सकते हैं। बस आपको क्या करना है, ये वीडियो एंड तक देखनी है। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो में हम ओनली फॉर्म फिलिंग की प्रोसेस बताएंगे। अगर आपको UPSC सीडीएस के फॉर्म में Document Upload करने में कोई प्रॉब्लम आ रही है तो उस पर हमने अलग से वीडियो बनाई है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में मिल जाएगी। उस वीडियो को देखने के बाद आपको फॉर्म के अंदर Document Upload करने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और भैया अगर आप UPSC सीडीएस के फॉर्म को मोबाइल से फिल करने वाले हैं तो आप क्रोम ब्राउजर का यूज करिए। मैंने पफिन ब्राउजर का यूज किया है क्योंकि मेरे क्रोम ब्राउजर में बहुत सारा डाटा सेव रहता है, वो बार बार फॉर्म के अंदर ऑटोमेटिक फिल हो जाता है, तो मैंने इसलिए पफिन ब्राउजर का यूज किया है। आप चाहे तो पफिन ब्राउजर का भी यूज कर सकते हैं या फिर आप क्रोम ब्राउजर का भी यूज कर सकते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलते फटाफट मोबाइल की स्क्रीन पर और आपको बताते हैं कि आप UPSC सीडीएस का फॉर्म मोबाइल से कैसे आसानी से फिल कर सकते हैं। दोस्तों UPSC सीडीएस वन के फॉर्म को फिल करने के लिए हमने Form Jankari डॉट कॉम पर UPSC सीडीएस वन का पेज ओपन कर लिया है। इस पेज पर आने के लिए आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप डायरेक्ट इस पेज पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड सभी डिटेल्स मिल जाएंगी, आप सभी डिटेल्स को यहाँ पर आकर पढ़ सकते हैं। अब हम फॉर्म फिल करने वाले हैं, तो हम इंपॉर्टेंट लिंक्स के सेक्शन में यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन लिखा हुआ है, इसके सामने क्लिक here लिखा है, हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब हम UPSC की वेबसाइट पर आ चुके हैं। यहाँ पर दो वैकेंसीज चल रही हैं, आप देख सकते हैं इनकी क्लोजिंग डेट, Notification डेट। अब हमें UPSC सीडीएस का फॉर्म फिल करना है, तो यहाँ पर दो ऑप्शन मिल जाएंगे, part one registration, part two registration. तो फॉर्म फिल करने के लिए हम सबसे पहले पार्ट वन रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ लिखा हुआ है click here for part one registration, हम इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस दिए हुए हैं, हमें इन सबको पढ़ लेना है और पढ़ने के बाद हमें नीचे आ जाना है। इसमें यहाँ पर यस और नो लिखा हुआ है, अगर आप इंस्ट्रक्शन से एग्री हैं तो यस पर क्लिक कर दें। अब आप देख सकते हैं UPSC का रजिस्ट्रेशन ओपन हो गया है। हमें यहाँ पर क्या क्या स्टेप्स कंप्लीट करना है ये देख लेते हैं। सबसे पहले हमें पार्ट वन रजिस्ट्रेशन करना है, फिर पेमेंट करना है, फिर फोटो सिग्नेचर और आईडी प्रूफ अपलोड करना है, उसके बाद सेंटर चॉइस करने हैं और फिर हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। तो हमें पार्ट वन रजिस्ट्रेशन में क्या क्या डिटेल्स फिल करनी है वह देख लेते हैं। सबसे पहले हमें नाम डालना है, उसके बाद जेंडर डालना है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालनी है, आगे फादर नेम, मदर नेम, उसके बाद नेशनलिटी, मैरिटल स्टेटस हमें सेलेक्ट करना है। उसके बाद पूछा गया क्या आप अल्पसंख्यक हैं। आगे आपको इसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन का ऑप्शन मिल जाएगा, हमें इस पर क्लिक करना होगा। इसमें तीन ऑप्शन दिए हुए हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखी है या आपकी ग्रेजुएशन रनिंग में है और उसमें फिजिक्स और मैथ जैसे सब्जेक्ट भी है तो आप पहले ऑप्शन पर टिक लगा देंगे। अगर आपने इंजीनियरिंग डिग्री कर रखी है या उसके फाइनल ईयर में है जो रनिंग में चल रही है तो आप सेकंड ऑप्शन पर टिक लगा देंगे। अगर आपने कोई और डिग्री कंप्लीट की है या उसकी फाइनल ईयर में है जिसमें कि फिजिक्स और मैथ जैसे सब्जेक्ट ना हो, कोई अलग ही सब्जेक्ट हो, तो उसके लिए आप थर्ड ऑप्शन पर टिक लगा सकते हैं। तो अब आगे आपको एड्रेस की डिटेल फिल करनी है। इसमें लाइन वन और लाइन टू फिल करना मैंडेटरी है। आपका अगर एड्रेस बड़ा है तो आप आधा लाइन वन में फिल कर दीजिए, उसके बाद आधा लाइन टू में फिल कर दीजिए। इसके बाद स्टेट सेलेक्ट करना है, डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है, पिन कोड सेलेक्ट करना है, मोबाइल नंबर डालना है, यहाँ पर आपको ईमेल आईडी डालनी है और नीचे आपको कंफर्म ईमेल आईडी का भी ऑप्शन मिल जाएगा।
जब आप ये सभी डिटेल्स को फिल करते हैं उसके बाद नीचे आके कंटिन्यू के निशान पर क्लिक करते हैं। तो अब हम इन डिटेल्स को फिल कर देते हैं, उसके बाद आपको आगे ले चलते हैं। तो दोस्तों अब आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर डिटेल्स फिल कर दी है, नाम डाल दिया है, जेंडर डाल दिया है, डेट ऑफ बर्थ भी डाल दी है, पिताजी का नाम, माताजी का नाम, नेशनलिटी, मैरिटल स्टेटस, कम्युनिटी में मैंने एससी सेलेक्ट कर लिया है, मैंने एससी कास्ट का सर्टिफिकेट नंबर भी डाल दिया है और जिस अथॉरिटी के थ्रू मेरा सर्टिफिकेट इशू हुआ है उसका नाम भी डाल दिया है और सर्टिफिकेट इशू होने की डेट भी डाल दी है। आगे मैं माइनॉरिटी कम्युनिटी से नहीं हूँ तो इसमें नो कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है शुल्क माफ किया गया है, क्योंकि मैंने एससी कैटेगरी सिलेक्ट की है तो यहाँ पर यस ऑटोमेटिक हो गया है। आगे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के अंदर मैंने ग्रेजुएशन सेलेक्ट की है जिसमें मेरे पास फिजिक्स और मैथ दोनों चीजें हैं। उसके बाद एड्रेस की लाइन वन में मैंने न्यू कॉलोनी ग्वालियर डाल दिया है और एड्रेस टू में भी ग्वालियर डाल दिया है। मैंने डमी एड्रेस फिल किया है, आप अपना करेक्ट एड्रेस को फिल करें। आगे मैंने स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड भी यहाँ पर फिल कर दिया है। उसके बाद नीचे मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी भी यहाँ पर डाल दी है। इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कंफर्म ईमेल आईडी में भी अपनी वही ईमेल आईडी डाली है जो सेम ऊपर डाली थी। अब जब आप ये डिटेल्स को फिल कर लें तो उसके बाद कंटिन्यू के निशान पर क्लिक कर दें। अब हम अगले पेज पर आ चुके हैं। यहाँ पर हमें फोटो आईडी सिलेक्ट करनी है तो हम आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेते हैं। हमें आधार कार्ड का नंबर डालना है, हमने यहाँ पर आधार कार्ड का डमी नंबर डाल दिया है। उसके बाद अगले पॉइंट में लिखा हुआ है क्या आपके पास डीजीसीए भारत द्वारा जारी वैध एवं वाणिज्यिक पायलट लाइसेंस है, तो मेरे पास कोई भी पायलट लाइसेंस नहीं है तो मैं इस पर नो रहने दूंगा। उसके बाद हमको प्रेफरेंस सेलेक्ट करनी है। इसमें आप एक चीज देख लीजिए, जो एनए पोस्ट है उसमें टेक्निकल क्वालिफिकेशन मांगी है तो इसमें सबसे पहले जीरो कर देंगे। आप इस चीज का भी ध्यान रखिए। अगर आप एएफए सिलेक्ट करते हैं पहले नंबर पर, मान लीजिए मैं पहले नंबर पर एएफए डालता हूँ और दूसरे पर OTA डालता हूँ और तीसरे पर IMA डालता हूँ, तो इसमें क्या एरर आएगा मैं वो दिखाता हूँ। सबसे पहले आपको नीचे के ऑप्शंस को फिल कर देते हैं। पहले यहाँ पर दिया हुआ है क्या आपके पास एनसीसी सी प्रमाण पत्र सीनियर डिवीजन सेना नौसेना वायुसेना एकेडमी के अंदर आते हैं का होना चाहिए, मिलने की संभावना है, या तो आपके पास सी सर्टिफिकेट हो या मिलने की संभावना हो, तो आप इसमें चुन सकते हैं नन पर क्लिक करके। जिस भी विभाग का आपके पास एनसीसी सर्टिफिकेट है उसको यहाँ पर चुन लीजिए। अगर आप सैन्य बल में कार्यरत हैं तो उसके बाद जो नीचे ऑप्शन दिया हुआ है उसको आप चुन सकते हैं। अगर आप सैनिक स्कूल से संबंध रखते हैं तो आप उसके नीचे वाला ऑप्शन को भी चुन सकते हैं। तो मैंने ये सभी डिटेल्स को चुन लिया है। अब मैं कंटिन्यू के निशान पर क्लिक कर दूंगा। आप यहाँ पर एरर देखिए, यहाँ लिखा हुआ है जो OTA पोस्ट है वह पहले या चौथे नंबर पे ही रहनी चाहिए, मतलब दूसरे तीसरे नंबर पर OTA पोस्ट आप नहीं रख सकते हैं। तो मैं ऊपर जाता हूँ, अगर मैं इसको दूसरे नंबर पर कर देता हूँ और इसे पहले नंबर पर कर देता हूँ, अब आप देख लीजिए मैंने OTA पहले नंबर पर कर दिया है, एएफए दूसरे नंबर पर कर दिया है और IMA तीसरे नंबर पर कर दिया है। अब मैं कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पर एरर आ रहा है, अगर आप OTA को पहले नंबर पर करते हैं तो बाकी जो प्रेफरेंस है उनको जीरो करना होगा। मतलब अगर आप OTA को चुनते हैं पहले नंबर पर तो आप किसी भी प्रेफरेंस को नहीं चुन पाएंगे। अगर मुझे OTA को भी चुनना है और बाकी प्रेफरेंस को भी चुनना है तो मुझे एक काम करना होगा, एएफए को पहले नंबर पर कर दूंगा, IMA को दूसरे नंबर पर कर दूंगा और OTA को चौथे नंबर पर कर दूंगा। इसमें तीसरा मैंने नहीं चुना है। अब मैं कंटिन्यू करके देखता हूँ कि क्या कोई मुझे एरर शो हो रहा है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारी प्रेफरेंस जो है वह अच्छे से सिलेक्ट हो चुकी है। यहाँ पर आपको एक बार अच्छे से अपनी डिटेल्स को चेक कर लेना है कि कोई मिस्टेक तो नहीं है। आप देख लीजिए मैंने जो प्रेफरेंस चुनी है उसमें IMA दूसरे नंबर पर रखा है, NA only technical education वाले चुन सकते हैं तो उसको जीरो कर दिया है, AFA पे पहला नंबर डाल दिया है और OTA पे चौथा नंबर डाल दिया है। अगर आप इस तरीके से प्रेफरेंस चुनेंगे तो आप सभी प्रेफरेंस को चुन पाएंगे। अब बाकी डिटेल्स को भी आप अच्छे से चेक कर लीजिए। उसके बाद नीचे जो कैप्चा दिया हुआ है उसको यहाँ पर फिल कर देना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने कैप्चा भी डाल दिया है। अब जब आप सभी डिटेल्स को अच्छे से चेक कर लें उसके बाद नीचे I agree पर क्लिक कर दें। यहाँ पर बोल रहा है अगर आप एक बार एग्री कर देते हैं तो आप पार्ट वन रजिस्ट्रेशन में कोई भी चेंज नहीं कर पाएंगे, तो ओके कर देते हैं। तो आप देख लीजिए हमारा पार्ट वन रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। मैं यहाँ पर अपने रजिस्ट्रेशन नंबर का स्क्रीनशॉट एक बार ले लेता हूँ। अब हमें नीचे आना है। अगर आप पार्ट वन रजिस्ट्रेशन के एप्लीकेशन फॉर्म को प्रिंट आउट चाहते हैं तो आप यहाँ पर नीचे प्रिंट एप्लीकेशन पार्ट वन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिए। अगर आप ये जो ऊपर स्लिप दी हुई है इसका प्रिंट आउट चाहते हैं तो यहाँ पर प्रिंट स्लिप लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिए। अगर आप ये प्रिंट आउट निकाल लेते हैं और उसके बाद आपको पार्ट टू रजिस्ट्रेशन की तरफ जाना है, यहाँ लिखा हुआ है click here for part two registration, इस पर क्लिक कर दीजिए। तो हम इस पर क्लिक कर देते हैं। अब हम पार्ट टू रजिस्ट्रेशन के पेज पर आ चुके हैं। अगर आपके में ये पेज ओपन नहीं हो रहा है तो आप एक काम करिए, आपको थ्री डॉट्स पर आना है और यहाँ पर रिक्वेस्ट डेस्कटॉप साइट लिखा हुआ है, आपको ये ओपन करने के बाद इस पेज पर आना है फिर से, तो आपका ये पेज ओपन हो जाएगा मोबाइल के अंदर। तो मैं आगे आपको पार्ट टू रजिस्ट्रेशन करके दिखाता हूँ कि इसमें क्या क्या डिटेल्स आपको फिल करनी है। सबसे पहले तो हमें रजिस्ट्रेशन आईडी डालनी है, जो अभी अभी हमारे जनरेट हुई है वो यहाँ पर फिल कर देंगे। अब मैंने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन आईडी नंबर डाल दी है, डेट ऑफ बर्थ डाल दी है और नीचे कैप्चा भी फिल कर दिया है। उसके बाद हम सबमिट पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं हमें, आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो मांगी है, सिग्नेचर मांगे हैं और उसके बाद आईडी प्रूफ मांगा है। तो हम जल्दी से ये डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर देते हैं, उसके बाद आपको आगे ले चलते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर सभी डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद हम अपलोड इमेजेस पर क्लिक कर देंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं फोटो, सिग्नेचर और हमारी पीडीएफ यहाँ पर अपलोड हो चुकी है। पीडीएफ को देखने के लिए नीचे लिखा हुआ है व्यू डॉक्यूमेंट अपलोडेड, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारी पीडीएफ यहाँ पर आप देख सकते हैं डाउनलोड करने के बाद। मैं अभी डाउनलोड नहीं कर रहा हूँ, आप जब अपलोड करें तो उसको अच्छे तरीके से डाउनलोड करके चेक भी कर लें। तो भैया जो डॉक्यूमेंट्स अभी अभी हमने फॉर्म के अंदर अपलोड किए हैं, अगर आपको इन डॉक्यूमेंट्स को फॉर्म के अंदर मोबाइल से अपलोड करने में कोई दिक्कत आ रही है तो उसके लिए हमने अलग से वीडियो बनाई जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। उस वीडियो में हमने क्लियरली बताया कि अगर आपके पास एक फोटो है और सिग्नेचर पेपर पे और आपके पास आईडी प्रूफ है तो कैसे उसको मोबाइल में लेकर आएंगे, किस तरीके से आप उनका साइज चेंज करेंगे और कैसे फॉर्म के अंदर उनको अपलोड करेंगे। तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, पर इस वीडियो के बाद। उसके बाद नीचे जाके नीचे कंटिन्यू के निशान पर क्लिक कर दें। अब हम आगे आ चुके हैं, यहाँ पर हम लास्ट स्टेप पर आ गए हैं। हमें यहाँ पर आधार कार्ड नंबर दोबारा से फिल करना होगा वेरीफाई करने के लिए। अगर आप करेक्ट आधार कार्ड नंबर डाल देते हैं जो आपने स्टार्टिंग में डाला है तो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा वेरीफाइड फोटो आईडी नंबर। उसके बाद नीचे आपको सेंटर सेलेक्ट करना है, तो मेरे यहाँ सबसे पास में ग्वालियर है, हम इसको सिलेक्ट कर देते हैं। अब उसके बाद नीचे डिक्लेरेशन दिया हुआ है, इसमें यहाँ पर लिखा है ग्रीन कलर से I have read declaration and agree, हमें इस पर क्लिक कर देना है। तो आप देख लीजिए हमारा जो फॉर्म है वह सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। हम यहाँ पर व्यू एंड प्रिंट एप्लीकेशन इस पर क्लिक कर देंगे। अब हमें दोबारा से रजिस्ट्रेशन आईडी और डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डालनी है। उसके बाद नीचे दिए हुए सबमिट पर क्लिक कर दें। यहाँ पर आपको फॉर्म शो होने लगेगा, जो भी डिटेल आपने फिल की थी वो यहाँ दिख जाएगी। नीचे जाइए, यहाँ लिखा हुआ है प्रिंट प्रीव्यू, इस पर क्लिक कर दीजिए। अब आप प्रीव्यू देख सकते हैं अपने फॉर्म का।
अगर आपको ये फॉर्म पीडीएफ में सेव करना है तो नीचे जाइए, प्रिंटर पर क्लिक करिए, यहाँ आपको प्रीव्यू दिखेगा आपके फॉर्म का। उसके बाद ऊपर सेव पर क्लिक कर दीजिए। अब यहाँ पर पूछ रहे हैं किस नाम से आपको फॉर्म को सेव करना है, तो मैं यही रहने दूंगा जो डला हुआ है, या आप कोई भी नाम डाल सकते हैं। मैं बस यहाँ पर सेव पर क्लिक कर दूंगा। अब मेरा जो फॉर्म है मेरे मोबाइल के अंदर सेव हो चुका है पीडीएफ फॉर्मेट में, मैं उसकी आराम से प्रिंट आउट निकलवा सकता हूँ।
तो ये थी कंप्लीट प्रोसेस UPSC CDS के फॉर्म को फिल करने की। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक कर देना, और वीडियो अगर आपके किसी भी काम आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसे ही काम की वीडियोस आपके लिए लाते रहते हैं। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।